नमस्कार प्यारे बच्चो इस वीडियो में प्लस टू क्लास के मैच सब्जेक्ट के चैप्टर नंबर एट एप्लिकेशन ओफ इंटेग्रल्स स्टार्ट करने जा रहे हैं हमने लोवर क्लासीज में 9, 10, 10 में हमने एरिया किसी ट्रेंगल का एरिया निकालना हमने सिखा है किस रेक्टेंगल का एरिया हमने सिखा है किसी स्केयर का एरिया सभी जो क्लोस फिगर्स हैं उनका हमने एरिया निकालना सिखा हुआ है ठीक है कोई ने कोई फार्मूला वहां पर जनेरेट हुआ है बट अगर हमारे पास कोई सिंपल कारों है कोई भी सिंपल कारों है उनका एरि this is x let x is equal to a and यहां पर जो हमारे पास length है x is equal to b यह हमारे पास limit हम 7 chapter में भी इसको कर चुके है y is equal to fx simple सा इसके अंदर वाला जो इसके नीचे वाला regions होगा यह इसका क्या होगा area होगा area under simple curve तो क्या बनेगा a to b f of x dx यह हम कर चुके definite integral को कैसे निकालते हैं यह हमारा क्या होता है area under this simple curve और हम हमेशा इसको किसमे लेते हैं modulus लेते है definite integral में हमारा area जो बनेगा वो positive बनेगा area हमेशा positive ही होता है अगर इसकी value मान लीजिए हमारे पास ऐसे आ जाए नीचे की तरफ तो यह वाले जो बनेगा वो negative में आ रहा है values negative में हो सकती है बट area हमेशा positive होने की वज़े से हम उसको किसमे लेंगे modulus में लेंगे ताकि वो positive बन जाए ऐसे भी हो सकता है हमारा figure इस तरह का भी कोई का हो सकता है तो यहाँ पर हमारे पास this is x is equal to f of y and limit यहाँ से y is equal to c से लेके y is equal to d तक तो c to d f of y into dy values हम इसकी 7 chapter में निकालना सीख चुके हैं तो exercise 8.1 में इनी से related हमारे questions होंगे चाहे वो किसी simple car के अंडर हो या कार और किसी line के अंडर हो उन्हें को हम discuss करने जा रहे हैं चलिए exercise की question करते है exercise 8.1 का first question find the area of the region bounded to the cow y square is equal to x y square is equal to x plus 1 में हमने किया था यह equation of किसकी है पैरा बोला है and the lines x is equal to 1 x is equal to 4 and the x axis यह हमारे पास coordinate axis graph सही में बन गया तो दिकत नहीं रहती यहाँ पर यह हमारे पास काव हो गया this is y square is equal to x अब यहाँ पर x is equal to x x dash y y dash 1 2 3 4 5 x is equal to 1 हमारे पास line यह रहेगी x is equal to 4 हमारे पास line यह रहेगी इन्होंने बोला y square is equal to x तो हमें जो यह वाला reason है इसका area find out करना है x is equal to 1 से लेके x is equal to 4 थक हमारे पास क्या होगी limit इस line इस line और curve और x axis के बीच का जो area we have to find solution देखें बहुत यह असान सा हो जाएगा equation of curve equation of curve हमें क्या दिवे है y square is equal to x और we can say y is equal to root of x limit हमारी x is equal to 1 से 4 तक है तो area हो जाएगा area is equal to 1 to 4 y dx 1 to 4 y के value root x dx x की power 3 upon 2 divided by 3 upon 2 1 से लेके कितना हो गया 4 यह value हो जाएगी 2 upon 3 x की power x means 4 की power 3 upon 2 minus 1 की power 3 upon 2 2 upon 3 4 की power 3 means 64 64 की power 1 upon 2 तो 8 हो जाएगा 8 minus 1 7 7 7 तो जाएगा 14 upon 3 आपका अंसर आगया था बहुत ही असान सा था चलिए अब next question करते है नमबर 2 find the area of the region bounded by the cow y square is equal to 9x फिर हमारे पास parabola आ गया x is equal to 2 x is equal to 4 and the x axis in the first quadrant तो सबसे पहले हम इसका graph बनाते हैं यह हमारे पास coordinate planes हो गए यह हमारा y square is equal to 9x cow हो गया parabola 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 यह हमारे पास lines बन गी and then 4 तो हमें इस cow y square is equal to 9x और we can say y is equal to root लेंगे तो हमारे पास यह क्या बन जाएगा 3 root x इसके under वाला जो area है x is equal to 2 से लेके x is equal to 4 तक हमारे पास यह limit बन जाएगी यह area हमने find out करना है solution देखें equation of curve यह हमें देवी है y square is equal to 9x और we can say y is equal to root लेंगे तो 3 root x area area हमारे पास हो जाएगा 224 y dx 224 y हमारे पास 3 root x dx 3 x की पावर x raise to power 3 upon 2 divided by 3 upon 2 224 3 into 2 by 3 x की पावर 4 की पावर 3 upon 2 minus 2 की पावर 3 upon 2 3 से 3 cancel हो गया 2 4 की पावर 3 64 का square root लेंगे तो यह कितना बन जाएगा 8 minus 2 की पावर 3 2 की पावर 3 हमारे पास बनेगा 8 8 की पावर रूट करेंगे तो 2 root 2 हो जाएगा so this is 2 root 2 2 से multiply करेंगे 16 minus 4 root 2 is your answer unit square हमारा क्या हो जाएगा answer आजएगा यह भी असान सा था है चलिए अभी next करते है question number 3 find the area of the region bounded by the cow x square is equal to 4y y is equal to 2 y is equal to 4 यह हमारे पास अब की बार जो पैरा बोला है वो symmetric होगा about y axis and the y axis in the first quadrant अगर हम इसका graph draw करते हैं तो हमारे पास यह बनेगा x square is equal to 4y and then y is equal to 2 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 तो y is equal to 2 हमारे पास यह line बनेगी and y is equal to 4 तो यह वाला जो reason होगा यह हमने find out करना है यह हमारे पास x is equal to 2 root y बन जाएगा यह reason find out करना है बहुत असान सा हो गया solution देखें equation of curve equation of curve हमारे पास x square is equal to 4y that is x is equal to 2 of root y area limit हमारी 2 से लेके 4 तक x dy means 2 से लेके 4 हो गया x की value हमारे पास होगी 2 root y into dy solution करेंगे integration हो गया y की power 3 upon 2 divided by 3 upon 2 and 2 से लेके 4 यह 2 into 2 by 3 y की value 4 put करूंगा 4 is की power 3 upon 2 minus 2 की power 3 upon 2 हो गया यहां पर यह बन गया हमारे पास 4 upon 3 बन गया 4 की power 3 कितना बनता 64 64 का root लेंगे तो हमारे पास बन गया 8 2 की power 3 8 8 का root लेंगे तो this is 2 root 2 multiply करेंगे this is 32 upon 3 कठाई लिख लेते हैं 32 minus का 8 root 2 आपका अंसर आ जाएगा बहुत ही असान सा था चलिए इस वीडियो में इतना ही next वीडियो में अगले questions के साथ फिर मिलते हैं तब तक के लिए जया ही जया है